फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आप सभी का मंडल फैमिली ब्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं कोई ब्लॉग लेकर नहीं हूँ, कोई ब्लॉग नहीं बनाया है मैंने। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक और रेसिपी, मटर मशरूम। आपने भी कई तरीके से बनाया होगा, लेकिन सब लोग चाहते हैं ना कि कोई ना कोई हमें एक इजी तरीका मिल जाए जैसे कि बना भी ले और कोई दिक्कत भी ना आए ना। कभी कभी ऐसा होता है कि बना रहे हैं, कोई इंग्रेडिएंट्स नहीं है, कोई मसाला नहीं है, तो बहुत सोच में पड़ जाते हैं, चाहे तो उसे उसी वक्त लेकर आओ या उसे छोड़ दो, फिर फिर कहीं बनाएंगे। मैं ऐसी ऐसा तरीका लेकर आई जिसमें कि आप लोग मतलब घर में जो मसाले होते हैं, कॉमन मसाले होते हैं, उन सभी को लेकर बनाए। उसमें सिर्फ थोड़ा सा चेंज किया है मैंने, वो आपको जब रेसिपी शेयर करूंगी तब आपको पता चल जाएगा। वही चीज पूरे मटर मशरूम का जो टेस्ट है और स्वाद है उसको बदल लगे तो लगता है कि हाँ ये मटर मसरूम है। और ऐसा कोई स्पेशल नहीं डाला, अलग नहीं डाला मैंने, सब कुछ वही है। एक बार मैंने ट्राई किया था, मुझे अच्छा लगा उसका टेस्ट, तो शेयर करूं। तो चलिए बनाते हैं मटर मसरूम। और आप, आप ट्राई भी करना, खाना भी, उसके बाद मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, उसका टेस्ट कैसा लगा। मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर, अगर आप कमेंट करके बताते हैं तो। चलिए बना लेते हैं मटर मसरूम।
तो फ्रेंड्स, मैंने पहले से कुछ तैयारी करके रखी हुई थी। मटर मैंने छील के रख लिए थे, मशरूम को गर्म पानी से धो के और दो टुकड़ों में काट के रख लिया था। आगे टमाटर, अदरक, लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च, प्याज और एक और थोड़ा सा मैंने लिया है सौंफ का पाउडर। इससे पहले ही बताया मैंने, थोड़ा चेंज किया है, वह सौंफ का पाउडर। आपको ये सब्ज़ी बनानी है थोड़े से मोटे तले जो वाले बर्तन होते हैं ना, उसमें, जिसमें मैंने गरम करके उसमें डाला है मैंने सरसों का तेल और उसमें जब गर्म हो गया तो उसमें डाला है मैंने जीरा। जीरा जब तड़क गया है उसके बाद जो भी मस टमाटर, प्याज, अदरक जो भी कुछ मैंने काट के रखा था सब एक साथ डालना है। उनको जलने का या पकने का ऐसा कुछ किसी चीज़ का इंतज़ार नहीं करना। टमाटर, मटर और मशरूम और जो भी मसाले हैं, धनिया, मिर्च, हल्दी, ये सभी मसाले एक बार में डाल देना है। वही कॉमन मसाले हैं जो घर में हम डेली इस्तेमाल करते हैं, सिर्फ और सिर्फ इसमें अलग से डाला गया है अजवाइन का पाउडर। आप थोड़ा सा कलर के लिए देगी मिर्च या कश्मीरी देगी जो भी कुछ हो कहते हैं, थोड़ा सा कलर के लिए डाल सकते हैं। और डालना है अपने स्वाद के अनुसार नमक। सबसे बड़ी बात इसमें ये होती है, इसमें ना पकड़ के बैठने की ज़रूरत है या ना बार बार चलाने की।
मैं बीस पच्चीस मिनट के लिए आप उसे ढक के छोड़ सकते हैं। तो देखिए मैंने जो भी कुछ मसाले होते हैं वो सब डाल दिया है और उसको अच्छी तरह से मिला देना है। और इसमें सच बताऊँ तो इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है, क्योंकि मसाले भी अपना थोड़ा मसाला जो सब्जियाँ होती है अपना मस पानी छोड़ता है। इसमें सिर्फ आधा ग्लास पानी डाला है, अच्छी तरह से मिला के। और ऐसे ढक्कन से उसे ढकना है ताकि जो इसके अंदर का भाप होता है ना वो बाहर ना निकले। 25 मिनट के बाद मैंने इसे खोल के चलाया था, देखिए कितनी अच्छी तरह से गल गया है ये। और जो भी कुछ डाले थे मैंने कार्टून सा उस टाइम मैंने पकाया नहीं था, ऐसे ही मैंने डाल दिया था उसमें। डालते 20 से 25 मिनट में वो अच्छी तरह से गल जाता है। तो उसके बाद मैंने थोड़ा सा पानी और डालने का मैं सोचा था, अब अपने हिसाब से ग्रेवी थोड़ा सा ज़्यादा रखना है तो डाल दीजिए, नहीं ऐसे ही रखना है तो छोड़ दीजिए। मेरी सब्ज़ी पक चुकी है। तो इसे मैंने थोड़ा सा धनिया हरा धनिया काट के डाल दिया था और मिक्स कर दिया। ये देखिए मेरी सब्ज़ी कितनी अच्छी बनी है। आप भी ट्राई करना, फिर समझ जाएंगे कि ऐसे भी कभी-कभी मन होता है कि नहीं बनाए, नहीं है मन नहीं है, फिर भी इस तरह से बनाएंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। ट्राई ज़रूर करना और मुझे बताना क्या कि कैसा लगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ के ऑल का बेल आइकन उसको भी प्रेस कर लीजिए। मैं फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में। Bye bye.